हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, welcome to one day exam target. आप सभी का आपके अपने channel one day exam target पर बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, यहाँ पर हम देखेंगे पर्यावरण के मोस्ट इंपॉर्टेंट पूरे 2000 वन लाइनर क्वेश्चन देखेंगे। तीन 2000 वन लाइनर क्वेश्चन में हम कवर करेंगे जितने भी हमारे ईवीएस के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं वो सारे कवर कर लेंगे। और ये सारे क्वेश्चन आपके डिफरेंट एग्जाम में पूछे गए, इसीलिए आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो सारे 2000 वन लाइनर क्वेश्चन हमने इसी तरीके से कलेक्ट किए हुए हैं। तो और उसके बाद जितने भी जितने भी आपके इम्पोर्टेंट टॉपिक हैं वो हम कवर कर रहे हैं और साथ में एस सी की पर्यावरण कवर करेंगे। आपके यूपी टेट के लिए इतना मैटर सफिशियंट है। 2000 आपके वन लाइनर, उसके बाद आपके जितने भी टॉपिक हैं इम्पोर्टेंट एनवायरनमेंट के वो हम कवर करेंगे, प्लस एस बुक पूरा कवर करेंगे पर्यावरण के लिए। तो फ्रेंड्स, आप लोग इस चैनल के साथ जरूर जुड़े रहिएगा। हम लोगों ने 2018 और सुपर टेट के एग्ज़ाम में हम लोगों ने बहुत अच्छा किया है। जितने भी हमारे स्टूडेंट जुड़े थे सभी सफल हुए हैं। तो अगर आप लोग सफलता पाना चाहते हैं तो यूपी टेट 2019 की तैयारी के लिए one day exam target channel को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, पर्यावरण के 2000 प्रश्नों की श्रृंखला में हमारा दूसरा वीडियो होगा। इससे पहले हमने 50 क्वेश्चन कवर कर लिए थे। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे 50 नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो फ्रेंड्स, चलिए स्टार्ट करते हैं आज के अपने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को। कार्बन मोनोऑक्साइड सीओ का सबसे अधिक उत्पादन होता है किससे? परिवहन से। कौन सी विधि है जिससे कि कार्बन मोनोऑक्साइड का सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है? तो ये है माध्यम परिवहन। नेक्स्ट है, किस गैस को दम घोटू गैस भी कहते हैं? दम घोटने वाली गैस सीओ, कार्बन मोनोऑक्साइड। कौन सी गैस सभी प्रदूषकों में पचास सॉरी पचास प्रतिशत भाग का प्रतिनिधित्व करती है? तो ये सभी क्वेश्चन आपके रिलेटेड है कार्बन मोनोऑक्साइड के, कार्बन मोनोऑक्साइड से। तो पहला क्वेश्चन भी, दूसरा भी, यहाँ पे तीसरा क्वेश्चन भी। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये सभी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगरा के ताजमहल को किस गैस से नुकसान हो रहा है? तो ऑप्शन हमारा सही होता है सल्फर डाइऑक्साइड से। तो अम्लीय वर्षा की वजह से जो सल, जो सल्फर डाइऑक्साइड है अभी हमने बताया एच टू ओ से मिलती है तो ये सल्फ्यूरिक अम्ल बनाती है। अम्ल वर्षा में फिर वही सल्फ्यूरिक अम्ल आगरा की, आगरा के ताजमहल की दीवारों पर गिर रहा है। तो नेक्स्ट है, ओजोन के मापने की इकाई को क्या कहते हैं? ओजोन के मापने की इकाई को कहते हैं Dobson. Most important question. Next हमारा क्वेश्चन है, प्रकृति एवं प्राकृतिक संसाधन अंतर्राष्ट्रीय संरक्षण संघ द्वारा प्रकाशित रेड डाटा बुक, अब ये भी जान लीजिए किसके द्वारा प्रकाशित होती है। हम डायरेक्टली यहाँ पे क्वेश्चन लिख सकते थे। रेड डाटा बुक में सम्मिलित किया जाता है, क्या किया जाता है? केवल संकटग्रस्त पशुओं एवं पौधों के जातियों की सूची। लेकिन ये कहाँ से प्रकाशित होता है, ये भी लेने का उद्देश्य था कि आपका क्वेश्चन तैयार हो। तो केवल पशुओं की या केवल पौधों की नहीं, पौधे और पशुओं दोनों की जो संकटग्रस्त प्रजातियाँ हैं उनकी सूची उसमें रखी गई है। आज कार्बन डाइऑक्साइड के उत्सर्जन में सर्वाधिक योगदान करने वाला देश है कौन सा? ऑप्शन हमारा सही होता है चीन। नेक्स्ट है, रामसर सम्मेलन संरक्षण से संबंधित था। किसके संरक्षण से संबंधित था ये? जो भी सम्मेलन किया गया नम भूमियों के संरक्षण से संबंधित था, वेटलैंड। 50 से अधिक देशों द्वारा समर्थित संयुक्त राष्ट्र का मौसम परिवर्तन समझौता कब प्रभावी हुआ? तो ऑप्शन हमारा सही होगा अगर विकल्प में आता है इक्कीस मार्च 1994 को। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र ने वर्ष 2003 को अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया था, किसका? स्वच्छ जल का। पृथ्वी शिखर सम्मेलन 2002 का आयोजन किया गया था कहाँ पे? जोहान्सबर्ग में। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, पारिस्थितिकी स्थायी मितव्ययता है। पारिस्थितिकी स्थायी मितव्ययता है, यह किस आंदोलन का नारा है? किस आंदोलन का नारा है? ये चिपको आंदोलन का नारा है। नेक्स्ट है, चिपको आंदोलन उत्तरांचल के किस जिले में मूलतः प्रारंभ हुआ था? चिपको आंदोलन उत्तरांचल के किस जिले में मूलतः प्रारंभ हुआ था? तो ऑप्शन में आएगा चमोली, तो सही होता है चमोली। और मेधा पाटेकर हैं क्या है? सामाजिक कार्यकर्ता हैं। नेक्स्ट है, टाइगर राज्य किसे घोषित किया गया है? टाइगर राज्य घोषित किया गया मध्य प्रदेश को। एशियाई बब्बर शेर का निवास कहाँ पर है? तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन सही होगा, अगर आता है ऑप्शन में गिरिवन, कहाँ पर है? गुजरात में। पशु पक्षियों को महत्व देने वाले, पशु पक्षियों को महत्व देने वाले स्कूल ऑफ पेंटिंग का नाम है, क्या नाम है? नाम है बूंदी शैली। नेक्स्ट है, ओजोन परत मानव के लिए उपयोगी है, किस लिए? क्योंकि वह सूर्य की अल्ट्रावायलेट किरणों को पृथ्वी पर आने से रोकती है, अल्ट्रावायलेट रेज को रोक देती है। नेक्स्ट है, भारत के कुल भौगोलिक, भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्र में वन क्षेत्र का क्या प्रतिशत है? तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन सही होता है बीस दशमलव सात प्रतिशत। भारत का राष्ट्रीय स्तनी क्या है? भारत का राष्ट्रीय स्तनी है बाघ।
नेक्स्ट हमारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, न्यूजीलैंड में पाया जाने वाला उड्डयनहीन पक्षी जो उड़ नहीं सकता है, जो ना उड़ने वाला पक्षी है, उसके पंख तो होते हैं लेकिन उड़ नहीं सकता, कौन सा पक्षी है? कीवी।
ये बहुत ही छोटा सा पक्षी होता है। इसकी सबसे बड़ी खासियत ये होती है कि ना उड़ने वाले पक्षियों में सबसे छोटा पक्षी है। पंख तो होते हैं लेकिन उड़ नहीं सकता है। और कीवी सिर्फ न्यूजीलैंड में ही पाया जाता है और यहाँ का ये राष्ट्रीय पक्षी भी घोषित है। और ये इवन इसी की वजह से ही पूरे देश के निवासियों को विश्व के अन्य भागों में कीवी के नाम से ही बुलाया जाता है। नेक्स्ट है, किस हरिकेन ने सन 2012 में यूएसए के उत्तर पूर्व एवं पूर्वी तटीय प्रांतों को दुष्प्रभावित किया था? तो विकल्प में हमारा ऑप्शन सही होगा सैंडी। एग मार्क एक्ट भारत में कब लागू किया गया? एग मार्क एक्ट भारत में कब लागू किया गया? तो 1973 में। नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय जलीय प्राणी है। भारत का राष्ट्रीय जलीय प्राणी क्या है? गंगा की डॉल्फिन। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
सरसों के बीज में अपमिश्रक के रूप में सामान्यतः किसका प्रयोग किया जाता है? मिलावट का प्रयोग किया जाता है आर्जीमोन के बीज का। आर्जीमोन का बीज इंपॉर्टेंट है। भारत के किस महानगर में वार्षिक प्रति व्यक्ति सर्वाधिक ठोस अपशिष्ट उत्पन्न होता है? भारत के किस महानगर में प्रतिवर्ष प्रति व्यक्ति सर्वाधिक ठोस अपशिष्ट उत्पन्न होता है? कहाँ पे? दिल्ली। ऑप्शन में अगर दिल्ली आता है तो दिल्ली का ऑप्शन सही करेंगे आप। Next most important question, Euro norms स्वचालित वाहनों में से एक गैस उत्सर्जन की मात्रा की सीमा निश्चित करते हैं। यह गैस है यूरो नॉर्म्स मेनली एक प्रदूषण संबंधी नियामक है जो यूरोप में सभी वाहनों पर लागू किया गया है। तो इसी के आधार पर इंडिया में भी इस तरीके का नियम लागू किया गया, जैसे कि कितना प्रदूषण उसमें से निकलना चाहिए, कितना नहीं निकलना चाहिए। बहुत ही कड़े नियम है और प्रत्येक वाहन पर नियामक जो लगे होते हैं उनके आकार के अनुसार ही तय किए जाते हैं और मानकों पर खरे न उतरने वाले वाहनों की बिक्री पर कड़ा निषेध लगा होता है। तो कुछ प्रदूषण को नियंत्रण में रखने के लिए ये यूरो नॉर्म्स बनाए गए हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, किस देश में उसको, नेक्स्ट हमारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किस देश में उसके भौगोलिक क्षेत्र का उच्चतम प्रतिशत वनाच्छादित है? तो विकल्प हमारा सही होगा जापान। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, तोप चांची अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? तोप चांची अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? तो हमारा उत्तर सही होता है धनबाद। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए, कुछ अभ्यारण्य राष्ट्रीय पार्क बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, वो इम्पोर्टेंट है, लेकिन जो कुछ छूटे हुए हैं, जो कभी-कभी एग्जाम में पूछे गए, यानी कि जो एग्जाम में पूछे जा रहे हैं, यानी कि क्वेश्चन बनाने वाले का दिमाग उधर है, तो वो इम्पोर्टेंट हो सकता है, तो उसे भी इग्नोर नहीं करना है। तो चांची अभ्यारण्य धनबाद में है। धनबाद कहाँ पर है? कहाँ पर है? झारखंड राज्य में है। इसके बारे में थोड़ा सा ये जान लेते हैं। तोप चांची एक झील है जो कृत्रिम प्रकार की है।
और ये एक खूबसूरत पर्यटक स्थल के रूप में जानी जाती है तोपचाची झील। और एक अभी हमने बताया तोपचाची झील एक कृत्रिम जलाशय है और इस झील के चारों ओर पहाड़ियाँ और वन है। और यहाँ पे मेनली पिकनिक मनाने, नाव से सैर करने, छुट्टियाँ बिताने के लिए ये बहुत ही सुंदर पर्यटक स्थल है। और तोप चांची झील के पास एक वन्य प्राणी अभ्यारण्य भी है, जिसे हम तोप चांची अभ्यारण्य के नाम से जानते हैं, जो कि है धनबाद में। एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। और यहाँ पे जितने मैंने पूरे 2000 क्वेश्चन लिए हैं, सभी एग्जाम में पूछे गए हैं, सभी हायर लेवल के एग्जाम में, कुछ यूपी टेट, सुपर टेट के एग्जाम में पूछे गए हैं। तो ये सभी के लिए एक कोई इंपॉर्टेंट वीडियो है। नेक्स्ट है, लामा लांग अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? लामा लांग अभ्यारण्य कहाँ पर स्थित है? ये कहाँ पर स्थित है? चतरा में। चतरा कहाँ पे? देखिए यहाँ पे लावा लॉन्ग होगा। देखिए इंग्लिश में इसे किस तरीके से लिखा जाएगा देख लीजिए प्रोनाउंसिएशन आप, L A W A L O N G, Lawa Long. ठीक है, ये कहाँ पे है? चतरा में। चतरा कहाँ पर है? झारखंड। यानी कि लावा लॉन्ग अभ्यारण्य झारखंड राज्य के चतरा जिले में। अगर विकल्प में चतरा आता तो ये सही करिएगा, झारखंड आता तो आप झारखंड सही करेंगे। ठीक है, नेक्स्ट है, उदवा पक्षी विहार कहाँ पर स्थित है? उदवा पक्षी विहार कहाँ पर स्थित है? उदवा पक्षी विहार कहाँ पर स्थित है? साहेबगंज में। ये कहाँ पर है? ये भी झारखंड में। तीनों क्वेश्चन आपके झारखंड से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, पॉलीथीन की थैलियों को नष्ट नहीं किया जा सकता क्योंकि वे बनी होती हैं। किससे बनी होती हैं? पॉलीमर से बनी होती हैं। पॉलीमर, पॉलीमर क्या होता है? पॉलीमर की हिंदी होती है बहुलक। बहुलक या पॉलीमर ये अधिक अणु मात्रा वाला कार्बनिक यौगिक होता है। मेनली इसमें क्या होते हैं? पॉलीमर, यानी कि सरल अणु जुड़ जुड़ कर, जिन्हें हम मोनोमर कहते हैं, जुड़ जुड़ कर क्या बना लेते हैं? पॉलीमर बना लेते हैं। अधिक इकाइयाँ जब जुड़ जाती हैं तो पॉलीमर बन जाता है और ये प्रक्रिया क्या कहलाती है? पॉलीमराइजेशन। और पॉलीमर में बहुत सारी एक ही तरह की संरचनात्मक इकाइयाँ जुड़ी होती हैं और एक बंध के द्वारा, जिसमें संयोजी बंध जुड़ा होता है, कोवैलेंट बॉन्ड जुड़ा होता है। एग्जाम्पल में सेल्यूलोज हुआ, लकड़ी हुआ, रेशम हुआ, त्वचा हुआ, रबर, ये सभी पॉलीमर के उदाहरण हैं, लेकिन ये सभी जो प्राकृतिक पॉलीमर हैं। ठीक है, चलिए बहुत ज़्यादा हो गया। अब कुछ रासायनिक पॉलीमर होते हैं जिनमें टेफ्लॉन होता है, पॉलीइथाइलिन होता है, ये सारी चीज़ें होती हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट चलते हैं।
कंगेर घाटी राष्ट्रीय वन अवस्थित है। कंगेर घाटी राष्ट्रीय वन कहाँ पर अवस्थित है? तो विकल्प में अगर छत्तीसगढ़ है तो हमारा ऑप्शन सही होगा छत्तीसगढ़ में। नेक्स्ट है, भोपाल गैस त्रासदी से संबंधित यौगिक का नाम था, क्या था? M I C, methyl isocyanate. इससे पहले के वीडियो में हमने एक क्वेश्चन कवर करवाया था, भोपाल गैस त्रासदी कब हुई थी, ठीक है, और कहाँ पे हुई थी? भोपाल में, नाम से पता चल रहा है। नेक्स्ट है, जल में अप्राकृतिक रूप से नाइट्रोजन और फास्फोरस की मात्रा बढ़ने को क्या कहते हैं? जल में अप्राकृतिक रूप से नाइट्रोजन और फास्फोरस की मात्रा बढ़ने को क्या कहते हैं? तो यहाँ पे ऑप्शन हमारा सही होगा यूट्रोफिकेशन। यूट्रोफिकेशन क्या है? यूट्रोफिकेशन की हिंदी क्या होती? सुपोषण। देखिए मेनली क्या होता है इसमें, किसी जलाशय को पोषक तत्वों से समृद्ध करना सुपोषण कहलाता है। जल में अप्राकृतिक रूप से नाइट्रोजन और फास्फोरस की मात्रा बढ़ाने को कहते हैं यूट्रोफिकेशन। ठीक है, अब ये यूट्रोफिकेशन की प्रक्रिया में जलाशय में पौधों तथा शैवाल का विकास होने लगता है, और जब बहुत ज़्यादा बायोमास हो जाता है, ये सारी चीज़ें हो जाती हैं, तो जल में ऑक्सीजन की मात्रा कम हो जाती है। अब ये इस तरीके से एक टॉपिक पूरा बन जाता है यूट्रोफिकेशन का, और एग्जाम में इससे क्वेश्चन पूछा जाता है। यहाँ से मेनली क्वेश्चन यूट्रोफिकेशन से पूछा जाता है बीओडी, बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड। और नेक्स्ट हमारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, औद्योगिक मलबे से सर्वाधिक रासायनिक प्रदूषण होता है किस उद्योग से? तो विकल्प में हमारा ऑप्शन सही होगा चमड़ा उद्योग से। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अधिकतम ध्वनि प्रदूषण का कारण है, अधिकतम ध्वनि प्रदूषण का कारण है ये एंथ्रोपोजेनिक कारण है। एंथ्रोपोजेनिक मानवजनित, जो पर्यावरण का प्रदूषण होता है वो अगर मनुष्य की एक्टिविटी के द्वारा हो रहा है तो उसे हम कहते हैं एंथ्रोपोजेनिक, मानवजनित। ठीक है, नेक्स्ट है most important question, most important, Rajasthan का वह जिला जो विश्व का अद्वितीय पक्षी अभ्यारण्य है एवं जल पक्षियों का स्वर्ग है, वो कहाँ पर है? Bharatpur. Most important question, most important. Next है, महाराष्ट्र एवं कर्नाटक में पश्चिमी घाट कहलाते हैं, क्या कहलाते हैं? सह्याद्री। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, पृथ्वी की सतह से ओजोन परत की ऊंचाई कितनी है? तो 40 से लेकर के 40 से लेकर के 45 किलोमीटर।
नेक्स्ट है, बिहार का कौन सा शहर वन्य जीव सेंचुरी और राष्ट्रीय पार्क के लिए प्रसिद्ध है? तो हमारा ऑप्शन सही होता है गया। नेक्स्ट है, कौन सी नदी झारखंड के खमारपाट से निकलकर हुगली नदी में मिलती है? तो ऑप्शन हमारा सही होगा दामोदर नदी। नेक्स्ट है, विश्व जल संरक्षण दिवस मनाया जाता है। विश्व जल संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? तो ऑप्शन हमारा सही होगा 22 मार्च को। नेक्स्ट है, कौन प्रवाल विरंजन का सबसे प्रभावी कारक है? प्रवाल विरंजन का सबसे प्रभावी कारक। देखिए, उससे पहले सबसे पहले आपको ये जानना जरूरी प्रवाल भित्तियाँ क्या होती हैं, कोरल रीफ क्या होते हैं। प्रवाल भित्तियाँ, प्रवाल भित्तियाँ या मूंगे की चट्टान, जिसे हम अंग्रेजी में कहते हैं कोरल रीफ्स। कोरल रीफ्स ये समुद्र के भीतर स्थित प्रवाल जीवों द्वारा छोड़े गए कैल्शियम कार्बोनेट से बनी होती है। Calcium C A C O three calcium carbonate से बनी होती है। प्रवाल क्या होते हैं? कठोर संरचना वाला वाले चूना प्रधान जीव, जिसे हम सिलेंट्रेटा पॉलिप्स कहते हैं, यही होते हैं। और इन प्रवालों की कठोर सतह के अंदर सजीवी संबंध से रंगीन शैवाल पाए जाते हैं, जिनका नाम होता है जूजैंथली, ये पाए जाते हैं। और प्रवाल विरंजन जो होता है वो क्या होता है? प्रवाल विरंजन मेनली आपको एक चीज़ और बता देते हैं, जो प्रवाल भित्तियों को विश्व के सागरीय जैव विविधता का हॉट स्पॉट माना जाता है और इन्हें समुद्री वर्षा वन भी कहा जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है। इन्हें हॉट स्पॉट माना जाता है, इन्हें समुद्री वर्षा वन भी कहा जाता है। और प्रवाल कम गहराई पर पाए जाते हैं क्योंकि अधिक गहराई पर सूर्य के प्रकाश और ऑक्सीजन की कमी होती है। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा गया है, ठीक है। और ये प्रवाल विरंजन, प्रवाल विरंजन किसे कहते हैं ये जानना आपके लिए ज़रूरी है। देखिए प्रवाल के बारे में बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है और एक क्वेश्चन पूछा जाता है इसमें, संसार की सबसे बड़ी अवरोधक प्रवाल भित्ति कौन सी है? ऑस्ट्रेलिया की Great Barrier Reef, Great Barrier Reef important question है, ठीक है। अब यहाँ पे हमने पूछा कि प्रवाल विरंजन क्या है। अभी मैंने जो बताया कि जो रंगीन शैवाल पाए जाते हैं जूजैंथली, ये आपके दिमाग में है। देखिए अब जब तापमान, प्रकाश या पोषण में किसी भी प्रकार का परिवर्तन होता है तो प्रवालों पर तनाव बढ़ जाता है। तो जब तनाव बढ़ जाता है तो अपने ऊतकों में से ऊतक कोशिका, कोशिकाओं के समूह कहते हैं ऊतक, कोशिका हुई सेल, अब सेल के समूह को कहते हैं टिश्यू, ऊतक। तो वे अपने ऊतकों में निवास करने वाले जो सहजीवी शैवाल हैं, जिनका नाम हमने बताया था जूजैंथली, उसी को निष्कासित कर देते, बाहर निकाल देते, जिस कारण से जो प्रवाल होता है वो सफ़ेद रंग में परिवर्तित हो जाते। इसी घटना को हम कहते हैं कोरल ब्लीचिंग या प्रवाल विरंजन। उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा। थोड़ा सा डिटेल टॉपिक है, बहुत ही इंटरेस्टिंग, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो बस इतना ही बताने का पर्पस था कि प्रवाल विरंजन क्या होता है, प्रवाल भित्ति क्या होती है, प्रवाल क्या होते हैं, किसके बने होते हैं। तो ये सारी चीज़ें यहाँ से आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन गए। सभी मैंने इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको बता दी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? ये शहडोल में है, मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय अम्ल वर्षा सूचना केंद्र स्थापित किया गया है कहाँ पर? मैनचेस्टर में, जो कि इंग्लैंड में है। नेक्स्ट है, मृदा में उपस्थित जल की कुल मात्रा को क्या कहते हैं? Holard, H O L A R D. Next है, जैतून की फसल है किस जलवायु की? भूमध्य सागरीय जलवायु की। Next most important question, one Mahotsav सप्ताह कब मनाया जाता है? एक जुलाई से सात जुलाई तक। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, कौन सा रेडियो धर्मी सबसे घातक प्रदूषक है? विकल्प में आपका अगर स्ट्रॉन्शियम 90 है तो आप इसे ही टिक करेंगे। तो यहाँ पे आपके होते हैं आज के 50 क्वेश्चन कंप्लीट, यानी कि पूरे 100 क्वेश्चन कंप्लीट। तो चल चलते हैं आज के सवाल की तरफ। आज का सवाल है आप सभी के लिए, आज का सवाल विश्व जल संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? तो विकल्प आप सभी के सामने कौन सा ऑप्शन होता है सही, आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा और आपके फीडबैक का हमेशा की तरफ इंतज़ार रहेगा। फ्रेंड्स, अगर आप लोग अच्छे तरीके से मार्क्स स्कोर करना चाहते हैं तो आपके अपने channel one day exam target के साथ जरूर जुड़िए। वीडियो को पसंद करना, लाइक करना और दोस्तों में शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। आपके लाइक से हमें एनर्जी मिलती है, मोटिवेशन मिलता है और जल्दी हम इसे कवर करेंगे और कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक भी हम आज शाम तक अपलोड करेंगे जो कि आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो मिलते हैं फिर, और एस सी आर टी भी हम स्टार्ट करते हैं जैसे ही लाइव क्लासेस हमारी शुरू हो जाती तो एस सी आर टी हम कंप्लीट करते हैं। परेशान मत होइए, मेरे ऊपर छोड़ दीजिए, हम सब कवर कर देंगे। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care, thank you.